नमस्कार, आप देख रहे हैं yug charan और मैं हूं आपके साथ खुशबू सिंह। आइए नजर डालते हैं देश और विदेश से जुड़ी कुछ बड़ी खबरों पर। भारतीय जनता पार्टी 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए उम्मीदवारों की पहली लिस्ट आज जारी कर सकती है।
सूत्रों के मुताबिक लिस्ट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह सहित करीब 155 लोगों के नाम शामिल होने की चर्चा है। पीएम मोदी को वाराणसी, अमित शाह को गांधीनगर, राजनाथ सिंह को लखनऊ, स्मृति ईरानी को अमेठी, धर्मेंद्र प्रधान को ओडिशा के संबलपुर, ज्योतिरादित्य सिंधिया को ग्वालियर या गुना शिवपुरी, शिवराज सिंह चौहान को भोपाल या विदिशा और संबित पात्रा को ओडिशा के पुरी से टिकट दिया जा सकता है। इनके अलावा भिवानी बल्लभगढ़ से भूपेंद्र यादव, डिब्रूगढ़ से सर्बानंद सोनोवाल, राजौरी अनंतनाग से रविंद्र रैना, कोटा से ओम बिरला, नॉर्थ ईस्ट दिल्ली से मनोज तिवारी, पश्चिम दिल्ली से प्रवेश वर्मा और आसनसोल से भोजपुरी सिंगर और एक्टर पवन सिंह को चुनावी मैदान में उतारा जा सकता है। दिल्ली में गुरुवार यानी उनतीस फरवरी को भाजपा मुख्यालय में केंद्रीय चुनाव कमेटी की बैठक हुई। इसमें 17 राज्यों की 155 लोकसभा सीटों पर देर रात 11 बजे से तीन बजकर पंद्रह मिनट तक करीब चार घंटे तक मंथन हुआ।
जयपुर के हवा महल से भाजपा विधायक बालमुकुंदाचार्य ने कहा कि जितने भी बाहरी राजा भारत में आए थे उन्होंने देश को लूटने का काम किया है।
इन लोगों की वजह से हमारे देश में कई परंपराओं में बदलाव किया गया। भारत में सूर्य को साक्षी मानकर फेरे हुआ करते थे, लेकिन जब से भारत में मुगलों ने आक्रमण किया उसके बाद से ही दिन में शादी और फेरे की रस्म होना बंद हो गई, क्योंकि तब मुगल बहन बेटियों को उठाकर ले जाते थे, इसलिए उनसे छुपाकर रात में फेरे की रस्म शुरू की गई। विधायक बालमुकुंदाचार्य गुरुवार को जयसिंहपुरा खोर में ग्यारह कुंडीय महायज्ञ के समापन कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने स्कूलों के सिलेबस से मुगल शासकों को हटाने की बात कही है। बालमुकुंदाचार्य ने कहा कि ये विदेशी आतंकवादी थे, भारत में लूट और हिंसा की वारदातें की थी, ऐसे में इनको महान बताना सरासर गलत है। इन लोगों की तो चर्चा तक नहीं होनी चाहिए, सिलेबस में इनको पढ़ाना तो बहुत दूर की बात है। उन्होंने कहा कि अकबर नहीं, महाराणा प्रताप और शिवाजी महान हैं, जिन्होंने मातृभूमि को बचाने के लिए अपने प्राणों का बलिदान दिया। हमारे देश में कोई बाबर को तो कोई अकबर को महान बता देता है, लेकिन इतिहास देखते हैं तो पता चलता है कि इन्होंने भारत को लूटने के अलावा और कोई काम नहीं किया है। इसलिए मैं यही चाहता हूं कि विदेशी आक्रांताओं को स्कूलों के सिलेबस से हटा देना चाहिए।
पाकिस्तान में 8 फरवरी को हुए आम चुनाव के बाद आज संसद का पहला सत्र शुरू हो चुका है।
सत्र की शुरुआत होते ही पीटीआई समर्थकों ने इमरान खान के पोस्टर के साथ नारेबाजी की। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को सिर्फ इमरान ही बचा सकते हैं। इसके बाद सभी सांसदों ने पद की शपथ ली। इस दौरान पीएमएलएन पार्टी के सुप्रीमो नवाज शरीफ, पीएम पद के उम्मीदवार शहबाज शरीफ और पीपीपी पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो मौजूद रहे।
नेशनल असेंबली में एक मार्च को सीक्रेट बैलेट के जरिए सदन के स्पीकर का चुनाव होगा। इसके नतीजे घोषित होने के बाद स्पीकर डिप्टी स्पीकर के चुनाव की घोषणा करेंगे। इसके चुने जाने के बाद पाकिस्तान के संसद में प्रधानमंत्री चुनने का शेड्यूल जारी होगा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आपको बता दें कि ये चुनाव आमतौर पर स्पीकर चुने जाने के एक से दो दिन बाद होता है।
प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने प्रदेश की भाजपा सरकार पर बड़ा हमला करते हुए आरोप लगाया कि ईआरसीपी व यमुना जल एमओयू के नाम पर प्रदेश की जनता को गुमराह किया जा रहा है।
डोटासरा ने कहा कि इन दोनों प्रोजेक्ट पर झूठी वाहवाही लूटने के लिए मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा व केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत धन्यवाद यात्रा निकाल रहे हैं, लेकिन आज तक इन एमओयू को जनता के सामने नहीं रखा। गोविंद सिंह डोटासरा ने प्रदेश कांग्रेस दफ्तर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके भाजपा सरकार को घेरा। प्रदेश की भाजपा सरकार एक तरफ ईआरसीपी व यमुना जल समझौते को लेकर जनता के बीच आभार यात्राएं निकाल रही है, वहीं प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने हाल ही में हरियाणा और राजस्थान के बीच हुए यमुना जल समझौते पर सवाल उठाए हैं। डोटासरा ने कहा कि आज ये यमुना और ईआरसीपी का चुनावी लाभ लेने के लिए दौरे कर रहे हैं, लेकिन हकीकत कुछ और है। डोटासरा ने यह भी कहा कि राज्य सरकार की अगर मंशा साफ है तो वो दोनों एमओयू को सार्वजनिक करे। डोटासरा ने कहा कि यमुना जल मामले की शुरुआत उन्नीस सौ चौरानवे से हुई थी, फिर इस मामले को लटकाई क्यों रखा? अब राजस्थान सरकार एमओयू की बात करके वाहवाही लूट रही है, लेकिन हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर हरियाणा विधानसभा में साफ कह रहे हैं कि समझौते के अनुसार हरियाणा को पूरा पानी मिलेगा, जबकि राजस्थान को तो बरसात के पानी का कुछ हिस्सा मिलेगा।
माइक्रोसॉफ्ट के को फाउंडर बिल गेट्स ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की है।
दोनों के बीच इस दौरान कई वैश्विक मुद्दों और बदलाव की जरूरत पर चर्चा हुई। बिल गेट्स भारत के दौरे पर हैं और ये मुलाकात दिल्ली में हुई है। इस मुलाकात के बाद बिल गेट्स ने अपने सोशल मीडिया हैंडल एक्स पर लिखा, प्रधानमंत्री मोदी से मिलना हमेशा प्रेरणादायक होता है। उनके साथ चर्चा करने के लिए बहुत कुछ है। हमने artificial intelligence, woman led development, DPI, agriculture, health और क्लाइमेट एडॉप्शन में इनोवेशन और दुनिया भारत से क्या सीख सकता है, इस पर चर्चा की। वहीं पीएम मोदी ने इस मुलाकात को वंडरफुल बताया। उन्होंने अपने एक्स पर पोस्ट में लिखा, हमेशा उन सेक्टर के बारे में चर्चा करने में खुशी होती है।
ऐसी ही तमाम खबरों को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ yug charan पर। तब तक के लिए नमस्कार।